हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय मौर्य और आप देख रहे हैं Ajay sirji YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए हिंदी विषय का लेसन प्लान लेकर के आया हूं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी अपील करता हूं दोस्तों कि वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों, सर्वप्रथम ऊपर आप पाठ्य योजना संख्या लिखेंगे, फिर उसके नीचे विद्यालय का नाम लिखेंगे जिस विद्यालय में शिक्षण कार्य के लिए जाएंगे, फिर उसके नीचे छात्राध्यापक का नाम रहेगा, फिर उसके नीचे आप पांच कॉलम बनाएंगे, दिनांक, कक्षा, विषय, कालांश, अवधि। दिनांक के नीचे उस तिथि को अंकित करेंगे जिस तिथि में शिक्षण कार्य कर रहे हैं, जिस कक्षा को पढ़ा रहे हैं कक्षा के नीचे, जिस विषय का शिक्षण कार्य कर रहे हैं विषय के नीचे लिखेंगे। जो कालांश होगा उसमें आप जो घंटी जो चल रही होगी उसको आप दर्शा देंगे, उसकी जो अवधि होगी अवधि के नीचे लिख देंगे। आज का हमारा प्रकरण है पिता का पत्र पुत्री के नाम, जो कि कक्षा चार हिंदी से लिया गया है। प्रकरण के बाद सामान्य उद्देश्य रहेगा। सामान्य उद्देश्य में क्या रहेगा? नंबर एक, बच्चों को कल्पना शक्ति का अवसर प्रदान करना। नंबर दो, बच्चों में हिंदी विषय के प्रति रुचि जागृत करना। नंबर तीन, बच्चों को शुद्ध उच्चारण तथा धारा प्रवाह गति के साथ हिंदी पढ़ना सिखाना। नंबर चार, बच्चों को हिंदी वर्तनी की जानकारी प्रदान करना। नंबर पाँच, बच्चों का मानसिक व चारित्रिक विकास करना। सामान्य उद्देश्य के नीचे विशिष्ट उद्देश्य रहेगा। विशिष्ट उद्देश्य में क्या रहेगा? नंबर एक, बच्चों को श्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा अपनी बेटी इंदिरा को भेजे गए पत्र की जानकारी प्राप्त हो जाएगी। नंबर दो, बच्चे वीर और साहसी बनेंगे तथा अपने देश की सेवा के लिए सदैव समर्पित रहेंगे। नंबर तीन, बच्चों को आज़ादी की लड़ाई में भाग लेने वाले महापुरुषों की जानकारी प्राप्त होगी। फिर उसके बाद शिक्षण विधि। शिक्षण विधि में दोस्तों प्रश्नोत्तर विधि और व्याख्यान विधि। शिक्षण विधि के बाद सहायक सामग्री। सहायक सामग्री में वीर महापुरुषों का चित्र जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में भाग लिया था तथा अन्य कक्षा उपयोगी वस्तुएं। सहायक सामग्री के बाद पूर्व ज्ञान। बच्चों को यह जानकारी है कि मनुष्य अपना संदेश दूर स्थित व्यक्ति के पास कैसे भेजता है। फिर उसके बाद प्रस्तावना। तीन कॉलम बनाएंगे, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। यहाँ पर पहला प्रश्न करेंगे किसी एक बच्चे को खड़ा करके कि पृथ्वी पर सबसे जागरूक प्राणी कौन है? छात्र बताएंगे मनुष्य। अगला प्रश्न बना लेंगे। नंबर दो, मनुष्य अपना संदेश किसी दूर स्थित व्यक्ति के पास कैसे पहुंचाता है? छात्र बताएंगे टेलीफोन, ईमेल, फैक्स द्वारा। अगला प्रश्न बना लेंगे। तीसरा, जब टेलीफोन नहीं होता था तो लोग अपना संदेश कैसे भेजते थे? छात्र बताएंगे पत्र के द्वारा। अगला प्रश्न बना लेंगे। किसी ऐसे पत्र के बारे में जानते हो जो जेल में स्थित व्यक्ति के द्वारा भेजा गया हो? छात्र मौन हो जाएंगे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। फिर उसके बाद उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में कहेंगे बच्चों आज हम लोग पिता का पत्र पुत्री के नाम नामक पाठ का रसास्वादन करेंगे। इसके लेखक भारत के प्रथम प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू जी हैं। फिर उसके बाद प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में पाठ जहां से प्रारंभ होता है वहां का एक दो शब्द लिख देंगे, जैसे प्रिय इंदिरा, डाट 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 करके अंतिम का दो तीन शब्द लिख देंगे, शुभकामना है। आदर्श वाचन। आदर्श वाचन में छात्र अध्यापक द्वारा उचित लय आरोह अवरोह के साथ पत्र का आदर्श वाचन किया जाएगा।
फिर उसके बाद अनुकरण वाचन कतिपय छात्रों से करवाया जाएगा। फिर काठिन्य निवारण, कठिन शब्दों का अर्थ लिखेंगे। दो कॉलम बना लीजिए, शब्द और अर्थ। उपहार, उपहार का अर्थ है भेंट। शुभकामनाएं का अर्थ है मंगल कामनाएं। असीम का अर्थ है जिसकी सीमा न हो। वीरांगनाएं का अर्थ है वीर नारियां। उद्देश्य का अर्थ है लक्ष्य। लज्जित का अर्थ है शर्मिंदा। दोस्तों आप लोग देख रहे हैं Ajay sirji यूट्यूब चैनल को। दोस्तों अगर वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां सभी विषयों के लेसन प्लान देखने को मिल जाएंगे। आप कृपया डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें। भाव विश्लेषण एवं रसानुभूत में दो कॉलम बनाएंगे, छात्राध्यापक कथन, छात्र कथन। यहाँ बच्चों को पाठ से संबंधित प्रश्न करेंगे या फिर उसकी व्याख्या करेंगे। प्रश्न है, पत्र किसने और किसको लिखा था? छात्र बताएंगे श्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा पुत्री इंदिरा को। अगला प्रश्न, इंदिरा को कौन सी कहानी अच्छी लगती थी? छात्र हो जाएंगे, यही अब व्याख्या करेंगे। श्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा अपनी पुत्री को एक पत्र लिखा गया था जिसमें उनको जन्मदिन की शुभकामनाएं दी गई थी। जवाहरलाल नेहरू उस समय नैनी जेल में बंद थे। यह पत्र 26 अक्टूबर सन 1930 को लिखा गया था लिखा गया था। जवाहरलाल नेहरू ने अपनी पुत्री को कहा कि तुम्हें जोन ऑफ आर्क की कहानी पसंद थी, तुम स्वयं भी उसी की तरह बनना चाहती थी, पर साधारण पुरुष तथा स्त्रियां इतने साहसी नहीं होते, वे अपने घर गृहस्थी में ही फंसे रहते हैं, लेकिन किसी महान उद्देश्य की पूर्ति के लिए उनमें भी असीम उत्साह भर जाता है। साधारण पुरुष वीर बन जाते हैं और स्त्रियां वीरांगनाएं। अगला प्रश्न, बापूजी के आंदोलन में क्या करने की अपील पत्र में जवाहरलाल नेहरू जी ने किया था? भाग लेने के लिए। अगला प्रश्न, कैसे लोग अपनी बातों को छिपाते हैं? मौन हो जाएंगे छात्र, व्याख्या बताएंगे। उस समय बापूजी का स्वाधीनता आंदोलन चल रहा था, जिसके विषय में श्री जवाहरलाल नेहरू जी का कहना था कि यह एक शुभ अवसर है कि हम लोगों को इसमें भाग लेने का मौका मिल रहा है। इंदिरा को जवाहरलाल नेहरू जी कहते हैं कि कभी ऐसा कार्य मत करना जिसे तुम्हें लोगों से छिपाना पड़े। छिपाने की नौबत तभी आती है जब वह कार्य गलत होता है, इसलिए बहादुर बनो। फिर उसके बाद आदर्श वाचन छात्राध्यापक द्वारा किया जाएगा, अनुकरण वाचन कतिपय छात्रों से करवाया जाएगा। मूल्यांकन प्रश्न, मूल्यांकन प्रश्न में देखिए पहला प्रश्न है, पुत्री के जन्मदिन पर नेहरू जी उपहार क्यों नहीं भेज सके? नंबर दो, साधारण पुरुष और स्त्रियां कब वीर पुरुष और वीरांगनाएं बन जाती हैं? नंबर तीसरा, स्वतंत्रता आंदोलन किसके नेतृत्व में चलाया जा रहा था? नंबर चार, यह पत्र किसने किसको लिखा था? नंबर पांच, जोन ऑफ आर्क की कहानी किसको पसंद थी? फिर उसके बाद श्यामपट्ट कार्य, श्यामपट्ट कार्य छात्राध्यापक छात्रों से श्यामपट्ट कार्य उतारने के लिए कहेंगे। निरीक्षण कार्य, जब छात्र श्यामपट्ट कार्य कॉपी में उतार रहे होंगे तब छात्राध्यापक कक्षा में घूम घूम कर उनकी कॉपियों का निरीक्षण करेंगे। गृह कार्य, अपने प्रधानाध्यापक के नाम एक पत्र लिखो जिसमें दो दिन का अवकाश मांगा गया हो। नीचे हस्ताक्षर पर्यवेक्षक, फिर हस्ताक्षर छात्राध्यापक। इसी के साथ यह लेसन प्लान समाप्त होता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां सभी विषयों के लेसन प्लान आपको देखने को मिल जाएंगे।